Welcome to Miscellaneous Knowledge. Hi, this is Vishwajit. आप लोग टाइटल देखकर समझ गए होंगे कि मैं कौन सा टॉपिक के बारे में डिस्कशन करने वाला हूँ। हम सभी लोग जानना चाहते हैं कि मैं इंटेलिजेंट हूँ या नहीं, तो इसका आंसर आपको इस वीडियो में ज़रूर मिलेगा। वीडियो अंत तक ज़रूर देखना, बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाला है। तो पहले तो जानते हैं कि इंटेलिजेंस क्या होता है। चलिए शुरू करते हैं। इंटेलिजेंस साइकोलॉजी में इंटेलिजेंस सबसे अधिक चर्चित विषयों में से एक है, लेकिन आज तक इसका कोई स्टैंडर्ड डेफिनेशन नहीं है। कुछ रिसर्चर्स ने सुझाव दिया है कि जो इंटेलिजेंस है एक सिंगल जनरल एबिलिटी है। इंटेलिजेंस के अदर थ्योरी ये मानते हैं कि इंटेलिजेंस में एक प्रकार की एप्टीट्यूड, स्किल और टैलेंट शामिल है। इस विषय में बहुत सारे इंटरेस्ट के बावजूद अभी भी रिसर्चर के बीच इंटेलिजेंस के जो कंपोनेंट है इसके बारे में आम सहमति नहीं बन पाई है। हालांकि जो बुद्धि के कंटेम्प्रेरी डेफिनेशन है वो काफ़ी अलग है। रिसर्चर्स आमतौर पर सहमत है कि बुद्धि में logic, reasoning, problem solving and planning जैसी मानसिक एबिलिटी शामिल है। जो करंट डेफिनेशन है इसके अनुसार इंटेलिजेंस है एक्सपीरियंस से सीखने का एबिलिटी, जैसे कि नॉलेज लेना, उसे लंबे समय तक याद रखना और सही इस्तेमाल करना। उसके बाद प्रॉब्लम्स को रिकॉग्नाइज करना या पहचानना, प्रॉब्लम्स को पहचानना या रिकॉग्नाइज करने का एबिलिटी। नॉलेज का उपयोग करने के लिए लोगों को सबसे पहले उन प्रॉब्लम्स की पहचान करनी चाहिए जिनका वो समाधान कर सकता है। नंबर थर्ड है प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने का एबिलिटी। लोगों को जो प्रॉब्लम्स है इसके समाधान के साथ आने के लिए जो कुछ उन्होंने सीखा है उसका उपयोग करना चाहिए। चलिए अभी जानते हैं वो दस साइंस जो इंडिकेट करता है एक एब्सोल्यूट जीनियस को विथ एक्सट्रीम इंटेलिजेंस ब्रेन। ये सच है कि जीनियस के जो लक्षण हैं कुछ अनयूजुअल होते हैं जो एक्चुअली हेल्प करता है उन लोगों का जो थॉट है एंड क्रिएटिविटी है उसको बढ़ाने में। बहुत सारे अजीब संकेत हैं जो इंडिकेट करता है कि एक व्यक्ति एक एब्सोल्यूट जीनियस है with an extremely intelligent brain. First sign, talking to yourself. जब आप अपने आप से बात करते हुए पाए जाते हैं तो लोग अक्सर कह सकते हैं कि आप पागल हैं या इसे पागलपन का संकेत मान सकते हैं, लेकिन फैक्ट अलग है क्योंकि ऐसा बिहेवियर एक्चुअली में इंटेलिजेंस का साइन है। जो लोग अपने आप से बात करते रहते हैं उन्हें साइंटिफिकली एक जीनियस माइंड वाला माना जाता है। जोर से बोलना एक वर्किंग ब्रेन का साइन है जो आइडियाज़ एंड थॉट्स को ऑर्गेनाइज करने के प्रयास में बिजी है, इसलिए ये लोग जोर से बात करते हैं। Second point, difficulty in concentrating. जब आपको कॉन्सेंट्रेट करने में बहुत दिक्कत होती है तो आप उसे एक प्रॉब्लम के रूप में सोच सकते हैं, लेकिन इसका मतलब है कि आपका ब्रेन बहुत सारा थॉट्स एंड आइडियाज़ से भरा है। आपके ब्रेन के लिए इजी हो जाता है एक टॉपिक से दूसरे टॉपिक पे जाना, इसलिए आपको कॉन्सेंट्रेट करने में बहुत दिक्कत होती है।
Number three, working at night. Genius mind वाले लोग रात के समय काम करना और पढ़ना पसंद करते हैं क्योंकि रात में उनकी क्रिएटिविटी लेवल अपने चरम स्तर पर पहुंच जाता है। इंटेलिजेंट लोग नाइट आउल होते हैं जो कम सोना पसंद करते हैं और देर रात में उठ के अपना सभी इंपॉर्टेंट काम करना पसंद करते हैं। Number four, day dreaming. एक एब्सोल्यूट जीनियस व्यक्ति को अक्सर डे ड्रीमिंग करते हुए पाया जाता है, जो इंडिकेट करता है कि उसका दिमाग थॉट्स एंड क्रिएटिविटी से भरा है, मतलब फील्ड है। Number five, difficulty in imagination. एक जीनियस व्यक्ति को इमेजिन करने में प्रॉब्लम फेस करना पड़ता है क्योंकि इन लोगों के पास ऑलरेडी बहुत सारे क्रिएटिव थॉट्स होते हैं। ब्रेन इन लोगों के नहीं सुनते एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी इमेजिनेशन स्किल के बावजूद भी, क्योंकि ये ऑलरेडी एग्जिस्टिंग जो आइडिया है उसको डील करने में बिजी होते हैं।
Number six, trusting intuition. अधिक बुद्धि वाले लोगों के जीवन में बड़े निर्णय लेने के लिए अपने इंट्यूशन पर भरोसा करता है, मतलब इंट्यूशन मतलब अंतर्ज्ञान। हालांकि जीनियस लोगों के पास लॉजिकल एंड प्रैक्टिकल माइंड होते हैं, लेकिन वो ज़्यादातर समय इंट्यूशन के साथ जाना पसंद करते हैं क्योंकि उसे लगता है कि लॉजिक से भी बाहर कुछ है। Number seven, emotional and sensitive. Genius लोगों में दूसरे के प्रति बहुत ज़्यादा सहानुभूति होते हैं, मतलब एम्पैथी होते हैं, क्योंकि उनके दिमाग में इमोशनल जो प्रोसेसिंग है बहुत तेज़ी से होती है। इसके कारण लोगों की भावनाओं को आसानी से समझ सकते हैं। ये लोग दूसरे लोगों की भावनाओं के प्रति बहुत सेंसिटिव होते हैं। Number eight, difficulty in choosing a career. जितने भी जीनियस ब्रेन के लोग होते हैं उनके लिए एक स्पेसिफिक करियर चुनना बहुत ही मुश्किल होता है क्योंकि उन लोगों के पास अपने इंटरेस्ट के बहुत सारे रिलेटेड टॉपिक होते हैं। ऐसा लोगों के दिमाग सब इंटरेस्ट के टॉपिक चूज़ करने में प्रेफर करते हैं, किसी को भी छोड़ना नहीं चाहते किसी एक के लिए। Number nine, social anxiety. जो जीनियस लोग होते हैं वो अकेले में रहते हैं क्योंकि वो लोग साइलेंस खोजते हैं, मतलब साइलेंस के लिए सर्च करते हैं। जीनियस माइंड्स को बहुत समय चाहिए, इसलिए कभी कभी वो भीड़ को इग्नोर करते हैं। Number ten, over thinker. Genius लोग ओवर थिंकर होते हैं। ये जीनियस लोगों के लिए खतरा है कि उनके पास विचारशील दिमाग होने के कारण वो बहुत ज़्यादा सोचते हैं। ऐसा लोग अपने जीवन के सभी निर्णय के बारे में हमेशा दूसरे विचार रखते हैं और एक विकल्प के साथ आगे पीछे जाते हैं। आशा करता हूँ वीडियो आप सभी लोगों को अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो like, subscribe, share and comment कीजिएगा। So thank you for watching this video.